नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं आपके सामने हम एक और video लेकर के और हमें बहुत खुशी हो रही है आपको ये बताते हुए कि बहुत इंतज़ार के बाद आज चुनावों को लेकर के एक नई खबर आई है जो कि हरियाणा सरकार ने दी है। इसी के साथ पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ। कल पंद्रह अगस्त है, हम आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ देते हैं। और उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और ये video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं video को। चुनाव के लिए 31 अगस्त तक ईवीएम आ जाएँगी। जी बिल्कुल आपने ठीक सुना है, हरियाणा सरकार ने एक खबर दी है कि 31 अगस्त तक ईवीएम हरियाणा में पहुँच जाएँगी और पंचायत चुनाव के लिए डीडीपीओ ने लखनऊ से मशीन मंगाने के लिए अधिकारियों को आदेश दे भी दिए हैं। हरियाणा में पंचायत चुनाव की सरगर्मी तेज हो गई है। नूंह, पलवल, झज्जर और फरीदाबाद से चार जिलों के लिए लखनऊ से ईवीएम मंगाई जाएँगी। इसके लिए जिला विकास एवं पंचायत अधिकारी राकेश मोर ने अधिकारियों को ज़िम्मेदारी दे भी दी है। इकतीस अगस्त से पहले ईवीएम नूंह सहित अन्य जिलों में लाने के भी आदेश दिए हैं। नूंह के लिए पंचायत चुनाव में 1510 ईवीएम इस्तेमाल होंगी। जिला विकास एवं पंचायत अधिकारी राकेश मोर ने बताया कि नूंह, पलवल, झज्जर और फरीदाबाद जिलों के लिए लखनऊ से ईवीएम लाने के लिए उच्च अधिकारियों ने आदेश दिए हैं। इसके लिए अधिकारियों की ड्यूटी लगाई जा रही है, जिनको 31 अगस्त से पहले पहले लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि जिले में सरपंच, ब्लॉक समिति और जिला परिषद सदस्य चुनाव के लिए करीब 1510 ईवीएम की ज़रूरत होगी। जिला प्रशासन की इस तैयारी से चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों ने फिर से तैयारी शुरू कर दी है। और बता दें कि हरियाणा में 24 अप्रैल 2021 को पंचायतों का कार्यकाल पूरा हो चुका है। चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को इन्हीं दिनों चुनाव होने की उम्मीद थी। जिला प्रशासन ने इसकी तैयारियाँ शुरू कर पंचायतों का आरक्षण भी करा दिया था, लेकिन सरकार ने पंचायती राज संस्थाओं में बीसीए श्रेणी को आठ फ़ीसदी आरक्षण देने का फैसला लिया। इसके चलते सरकार ने गाँव के सरपंच पद को छोड़कर हरियाणा के सभी पदों का एससी, बीसीए और महिलाओं के लिए आरक्षण कर दिया। सरपंच पद का चुनाव लड़ने वाले अब उनके पदों का आरक्षण भी उम्मीद लगाए बैठे हैं। सितंबर अक्टूबर माह में चुनाव होने की उम्मीद की जा रही है। और इसी के साथ हम आपको ये फिर से बता दें कि जो उम्मीदवार अपनी ताल ठोकना चाहते हैं पंचायत चुनाव में या निकाय चुनाव में, तो आप अपनी तैयारियों को शुरू कर दें और पुरजोर उसमें मेहनत कीजिए ताकि आप इलेक्शन लड़ सकें और अच्छे तरीके से उसमें विजयी हो सकें। हमारी शुभकामनाएँ आपके साथ हैं। तो ये थी पूरी खबर। 31 अगस्त तक ईवीएम हरियाणा में पहुँच जाएँगी।
इसी के साथ इस video में इतना ही। जय हिंद, जय भारत। और फिर से आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर ये video आपको पसंद आई और अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।